बच्चों, मैं आप लोगों से अब जो बात कर रहा हूँ that is question number 17। ऐसा ही क्वेश्चन हमने क्वेश्चन नंबर 10 के फोर्थ पार्ट में कर चुके हैं, जहाँ पर एक पर्टिकुलर partner अपना ओरिजिनल शेयर रिटेन कर रहा होता है। तो ए बी सी partner हैं टू टू वन के रेशियो में, डी आया as a new partner for one six share और सी ने कहा कि मैं अपना शेयर जो है रिटेन करूँगा। तो बच्चों, होता तो ये टाइप वन ही है, जहाँ पर नया partner पुराने partner से कुछ नहीं मांग रहा, पुराने partner नए partner कुछ नहीं दे रहे, बट इसमें जो partner अपना शेयर रिटेन कर रहा है, Remainingshare निकालते समय वन में से नए partner के साथ साथ उसका शेयर भी माइनस कर दीजिए। तो इस तरह से Remainingshare आ गया नाइनटीन बाई थर्टी। अब ये नाइनटीन बाई थर्टी केवल ए और बी को बिलोंग करता है, जो उनके आपस के रेशियो में बढ़ जाएगा, जो कि अब है टू इज टू टू। याद रखना टू इज टू टू, यानी two by four, two by four, क्योंकि ये नाइनटीन बाई थर्टी केवल ए और बी को बिलोंग करता है, इसमें सी का कोई हिस्सा नहीं है। तो ए का नया शेयर आ गया nineteen by thirty into two by four, जो कि नाइनटीन बाई सिक्सटी निकल के आ जाएगा। उतना ही बी का नया शेयर आएगा नाइनटीन बाई सिक्सटी। सी का नया शेयर वन बाई फाइव ही रहेगा, लेकिन डिनोमिनेटर इक्वल करने के लिए ऐसे हमने लिख दिया ट्वेल्व बाई सिक्सटी, और सी का नया शेयर जो वन सिक्स है उसे हमने लिख दिया टेन बाई सिक्सटी। तो इस तरह से बच्चों इन लोगों का नया रेशियो आ गया nineteen is to nineteen is to twelve is to ten, और इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन खत्म हो गया बच्चों। इतना ही था इस क्वेश्चन में। Thank you बच्चों।